हेलो स्टुदेंट, गूड अप्टरनून, मैं सेल्फ सलेन, टीचर आप सिवाजी गुरोप आप इंस्टिटिशन, तोड़े आइविल टीच, तोड़े आइविल टीच, इस मेगनेटिक इफेक्ट आप करेंट, आप फिजिक्स क्लास 10 इन हिंदी वीडिया, आज का वीडियो पार्ट 6 है, जैसा की स्कीन पे आपको दिख रहा है, विद्दुद्द चुमकी प्रेरण, विद्दुद्द चुमकी प्रेरण क्या होता है, विद्दुद्द चुमकी प्रेरण, एक ऐसा सिधान्त है, जिससे किसी भी कुंडिली के द्वरा चुमकी छेत्र में परिवरतन करके एक धारा प्रवाहित की जा सकती है उस धारा को हम प्रेरित धारा कहते हैं जैसा कि आपको स्कीन पर दिख रहा है जब किसी कुंडली में प्रवर्तित धारा प्रवाहित की जाती है तो उत्पन चुमकी छेत भी प्रवर्तित होता है जब किसी कुंडली को धारा देते हैं तो उसका सेल्प, उसका स्वयम का चुमकी छित्वत्पन होता है जब उस धारा के मान में परवर्तन करते हैं तो उसके चुमकी छेत्र में भी परवर्तन होता है यदि परवर्ति चुमकी छेत्र में किसी अन कुंडली को लाया जाए जिससे प्रिरिधारा कहते हैं, इस खटना को हम विद्धुत्चुम की प्रिरण कहते हैं, विद्धुत्चुम की प्रिरण समझ गए होंगे आप, विद्धुत्चुम की प्रिरण होता क्या है, मैं आपको उदाता हूँ, इसमें आपके पास एक कुंडली होती है, जिससे तार को लपेट कर बनाया चाहता है इसका एक साइड ए और एक साइड भी होता है साइड ए को हम एक सेल से एड कर देते हैं सेल का जो स्टिक बड़ी होती है वो प्लस की होती है छोटी होती है वो मैनस की होती है आपको पता है जो हमारे पास बैटरी होती है बैटरी के पॉस्च्य साइट से करण का फिलो होता है जैसे इसमें करण को फिलो करोगे तो कौयल में आपके magnetic field अपन हो जाएगी लेकिन जैसे इसमें प्रवाहे धारा के मान में हम परिवर्वर्टन करते हैं तो इसके चुम की छेत में भी प्रवरतन होता है चुम की छेत में प्रवरतन होगा और इसका परनालिका के चारो एर एक चुम की छेत रुत्पन हो जाएगा क्या रुत्पन होगा? चुम की छेत रुत्पन होगा अब इस परवर्ति चुम की छेतर में एक हम अन्य कुंडली को लेकर आते हैं मालो हमारे पास एक अन्य कुंडली है जो यहां पर रख दी है इस कुंडली को भी तामे के तारों को लपेट कर बनाया गया है इस कुंडली को हम जैसे रखते हैं और इसको वायर के द्वारा हम गैल्बनोमीटर से जोड़ते हैं किसे जोड़ते हैं गैल्बनोमीटर से जैसे कि मैंने आपको लास्ट आडियों बताया था गैल्बनोमीटर क्या होता है गैल्बनोमीटर किसी भी उक्राण में ही उसनल सुचन को दर्साता है , vive ? तो जैसे ही हमने पहली कूंड़ी आपको दिख रही है , पहली कंड़ी को हम नाम देते हैं , एक्स और दूसरी कंड़ी को नाम देते हैं वाई पहली कंड़ी, ख्स में हम बैटरी से जोडते हैं तो इसे current flow होता है जिससे magnetic field उत्पन होती है तो हमने हमने X कुंडली के चार उत्राव magnetic field को डाग्राम के द्वारा सो किया है उसको हमने underlining भी कर दिया है यह इसकी magnetic field हो गई क्या हो गई magnetic field अब इस magnetic field में हम एक अन्य य में coil को रखते हैं जब Y coil को यह पर लाते हैं तो Y coil को हमने किस से connect किया है गल्मिटर जैसे उस प्रवरति चुमकी छेत में लाओगे तो इस गल्मिटर में आपको current सो होगा इस current को हम प्रेरिध्धारा कहते हैं जो किसी प्रवरति चुमकी छेत के द्वारा उत्पन किया जाता है अब आपके पास topic है प्रत्यावरति धारा और दीष्ट धारा प्रत्यावरति धारा क्या होती है और दीष्ट धारा क्या होती है जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ इसके बारे में और आज, मैं ही बताओंगा प्रृत्य वर्ति धारा गोती है। ऐसी विद्धुद्धारा जो समान काल अंतरानों है, फिक्स टाइम, डिफ्रेंट, के पश्षाद अपनी दिशा में परिवर्तन कर लेती है, इसे प्रत्यावर्तिधारा कहते हैं, इसके डाइग्राम को भी सुग्या हो सकता है, आपको उताता हूँ, इसके डाइग्राम क्या होता है, ये, समान समय में, समान कला में परिवर्तन करती है, इस धारा को हम प्रत्यावर्तिधारा कहते हैं, इसे अल्टरनेटिव करन कहा जाता है, इसे सॉट फोर्म में हम एसी धारा भी कहते हैं, इसे हम AC धारा भी कहते हैं, जैसा कि आप स्कीन पर देख रहे हैं, प्रत्यावर्ति धारा क्या होती है, प्रत्यावर्ति धारा कैसी होती है, जो अपने समय काल अंतरालों में अपनी दिसाम में प्रवर्तन कर लेती है, AC धारा को प्रत्यावर्ति धारा, यह हम AC धारा कहते हैं, जिसका डाइग्राम भी मैंने आपको दिखाया है, अप साइड पोस्टिव होता है, डाउन साइड क्या होता है, निगेटिव होता है, अप डाउन, पोस्टिव, निगेटिव, पोस्टिव, निगेटिव, यह आपका एक बार positive, एक बार negative, एक बार positive, एक बार negative, तो इसी को कहते हैं प्रत्यावाती धारा, चलते हैं दिस धारा में, आपको स्कीन पर दिख रहे है, दिस धारा, तो दिस धारा का diagram क्या होता है, मैं आपको उता हूँगा, दिस धारा का diagram ये होता है, कि वो एक fixed timing से चलती है, वो अ अपने direction को नहीं बदलती है ऐसी धारा को हम देश धारा कहते हैं इसको इंगलिस में हम direct current कहते हैं इसका short form dc होता है क्या होता है dc यह कैसे जलती है positive और negative अगर वो negative में होगी तो negative direction जाएगी positive में होगी तो positive जाएगी यह अपने दिशा में परतन नहीं करती है एक ऐसी विद्धु धारा जिसकी दिशा और परिमार समय के साथ नियत हो दिश्ट धारा करती है समय के साथ नियत हो मतलब वो बदल ना रहा हो तो ऐसी धारा को हम दिश्ट धारा कहते हैं और जो समान समय अंतरालों में मतलब समय के साथ अपनी दिशा में परवतन कर रहे हूं ऐसी धारा को हम प्रत्यावरती धारा कहते हैं इसका भी डाइगराम आपको में बनाग दिखाऊंगा यह क्या होता है यह हमारी क्या होती है एसी क्या होता है एसी क्रांट क्लियर नेक्स्ट टॉपिक है घरेलू वैदुद परिपत जैसे कि आने लास्ट आडियों कुछ कुश्चन दिये थे खरके घरेलू परिपत से मैं आपको आपको बताऊंगा हमारे जो घरेलू परिपत हैं परिपत समचते हो जो करंट फ्लू के लिए हम वायर का अरेंजमेंट करते हैं उस पत को हम विदुद परिपत कहते हैं मतलब करंड के फ्लू होने का पत अब हमारे घरों में जो विदुद अपूर्थी दो तारों से आती है कैसे आती है दो तारों से डवल फेस के लिए हम तीन भी लेते हैं कि नर्मली जरृता है वो दू ब्रोस से आता है इनके मत्त उत्पन हानतर मतलब जो हमारे घरों में दू ब्रो से विद्धत अपूती की जाती है उस यह में धरम धर होता वो 220 बूल्द का उता हमारे घरों में जो करण्ट फ्लो होता है कौन सा होता है 220 वोल्ट कितना होता है 220 वोल्ट हमारे घरों में एसी करण्ट ही फ्लो होता है वह कौन सा होता है A.C. कौनस होता है? हमारे घरों में सप्लाई होने वाली विदुधर द włini कौनसी है? A.C. है और कितने वॉल्ट पर होती है? 220 वॉल्ट पर होती है इन में से काले तार को रातमक तार कहा जाता है इसमें वायर कोटिंग भी होती है आपको पता होंगे वायर एक रेड होता है और एक ब्लेक होता है ब्लेक वायर को हम रात्मकतार कहते हैं तथा लालतार को हम रात्मकतार कहते हैं आजकल जो हमारा मॉडर है इसमें और भी कलर यूज करते हैं, रेड यलो भी करते हैं, ग्रीन यलो भी करते हैं, ग्रीन रेड भी करते हैं, तो मैं इसके लिए भी नेक्स्ट और वीडियो में आपको कुछ कोट दूँगा, आपको कुछिन पूछे आते हैं, रेड वायर का मत मितलब, उसमें कैसा है? face है. तथा लाल तार को धनात्माक तार कहते हैं इसका मतलब कैसा है? Earth है तारो का जलन विद्धुत पथन कहलाए जो उसका जलन हो त़हा है, विद्धुत पथन कहलाता है उसमें जलन होती है विद्ध पथर होता है यह प्रित्रोत के कारण होता है और भी कुछ कुछ नहीं मैं आपको बताओंगा जैसा कि मैं बताता हूँ कि जो हमारे घर में सप्लाई होती है करेंट उसकी आबरती कितनी होती है तो मैं आपको बताओंगा उसकी आबरती 50 Hz होती है 50 Hz हमारे घरों में जो current flow होता है उसकी आवर्थी कितनी होती है 50 Hz आवर्थ काल कितना होता है 0.2 कितना होता है 0.2 second हमारे घरों में जो current flow होता है वो कौन सा होता है AC मैं कई question कर रहा हूँ repeat कर रहा हूँ हमारे घरों में current flow होता है AC है DC स्किकली होता है उसकी फूर्त कितनी होती है दोसो बेज कितने वयर राक और यह लेग को सबमाने च्राप होता है और होता है जो जलन होती है उससे हीं क्या गैए विद्दृत का पथन कहते हैं चीज़ परत्रोत भी कह सकते हैं इसका आबरती क्या होती है जो हमारे करन्ट फ्लो हो रहा है किस आबरती करन्ट फ्लो होता है 50 हर्ट का कैसा होता है 50 हर्ट का और जो करन्ट फ्लो हो रहा है उसका आवर्थकाल क्या होता है आवर्थकाल आपका होता है दो सेकेंड क्या होता है दो सेकेंड मैं आपको होता हूंगा आ आवर्थी कितनी हो गई 50 एर्थ और एक पूरा चक्कर पूरा करने में किवल सिर्फ एक चक्कर करने में जो समय लगता है उसे हम आवर्थ काल कहते हो कितना लग रहा है 0.2 सेकेंड